दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप लोग देख रहे हैं EDU BAGICHA। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर को लेकर आए हैं जो है उत्सर्जी तंत्र। ये Excretory System जो है, सबसे पहले हम जानेंगे कि ये एक्सक्रेशन है क्या, ये उत्सर्जन है क्या। तो देखिए, शरीर के कोशिकाओं से विषाक्त पदार्थों को बाहर जो निकालने की प्रोसेस है, उसी प्रोसेस को हम कहेंगे उत्सर्जन। और इस प्रोसेस में भाग लेने वाले जितने भी हमारे अंग इसमें भाग लेते हैं, उस अंग को सम्मिलित रूप से उत्सर्जन अंग या उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। ठीक है, तो आइए हम ज़रा देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से अंग जो हैं भाग लेते हैं। तो सबसे पहले स्किन होता है, त्वचा। त्वचा हमारे शरीर में एक्सक्रेशन का काम करता है। अब किस चीज़ का एक्सक्रेशन करता है समझते हैं। सबसे पहले यह पसीना को हमारे शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। दूसरी बात, पसीना में नमक होती है, चूँकि एन ए सी एल होता है उसमें, इसलिए उसको नमक भी कहेंगे, तो नमक भी निकालने का काम करता है। ये हो गया सीबम। सीबम का मतलब ये होता है कि जब नाकों पे एक ऑयली सब्सटेंस मिलता है, उसी ऑयली सब्सटेंस को हम सीबम कहते हैं। तो ये सीबम भी हमारे स्किन ही निकालता है। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे फेफड़ा, जो कि लंग्स होता है। लंग्स में क्या होता है, लंग्स हमारे शरीर में किस चीज़ का एक्सक्रेशन करता है, तो लंग्स हमारे शरीर में सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सक्रेशन करता है, जो कि हमने पिछले क्लास में Respiratory System में हम लोग पढ़ा, पढ़े थे कि कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सक्रेशन कैसे होता है। तो ये सी ओ टू हो गया, इसको फेफड़ा द्वारा निकाला जाता है। ये है बलगम। बलगम भी, बलगम का एक्सक्रेशन भी फेफड़े के द्वारा किया जाता है। ये बलगम क्या है, तो बलगम जो भी हम लोग अंदर से, जैसे, अ, खांसने के बाद या ऐसे भी कभी जो निकलता है अंदर से, जिसको खखार बलगम है, वो भी फेफड़े के द्वारा निकाला जाता है। फिर आते हैं ये बड़ी आंत, जो है लार्ज इंटेस्टाइन है। लार्ज इंटेस्टाइन भी हमारा एक्सक्रेशन करता है, जो किस चीज़ का करता है, काइल का। अब काइल क्या है, Digestive System में हम लोग पढ़े थे कि काइल होता है अनपचा भोजन, जो भोजन नहीं पचा हुआ है, अपशिष्ट पदार्थ है, उसी को काइल बोलते हैं। और एक काइल का एक्सक्रेशन करता है बड़ी आंत। और फिर आते हैं लीवर में, जो लीवर बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है इस फंक्शन में। लीवर जो है अमोनिया को यूरिया में बदलता है। अब ये अमोनिया क्या है, अमोनिया बहुत ही खतरनाक पदार्थ होता है हमारे शरीर में, और उस खतरनाक पदार्थ को यूरिया में कन्वर्ट करता है। यूरिया भी खतरनाक पदार्थ है, लेकिन अमोनिया जितना खतरनाक है उससे थोड़ा कम यूरिया खतरनाक है। तो इस अमोनिया को यूरिया में बदलने का काम करता है लीवर।
ठीक है, लेकिन आगे हम अमोनिया का डिस्कशन करेंगे कि कैसे होगा। अमोनिया जो है उसको बहुत कम समय के लिए ही यूरिया में बदला जाता है और उसी कम समय में उसका एक्सक्रेशन कर देना ज़रूरी होता है। तो उसका एक्सक्रेशन करने में हमारा मेन जो फंक्शन है kidney, यही हमारा मेन उत्सर्जन अंग है। ठीक है, ये kidney क्या करता है कि इसी यूरिया को पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल देता है, यानी पेशाब का उत्सर्जन कौन करता है, वृक्क यानी कि kidney करता है। और उसी पेशाब के रास्ते से यानी पेशाब के रूप में ही यूर, इस यूरिया को, जो कि अमोनिया बदला है यूरिया में, उसी यूरिया को हम लोग बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, फिगर देखते हैं हम लोग। ये रहा हमारा Excretory System का अंग। ठीक है, इसमें हमारा अधिवृक्क है, adrinal, फिर kidney है, ये यूरेटर है जिसको मूत्रवाहिनी कहेंगे, और ये जो bladder है जिसको मूत्राशय बोला जाएगा, और इस मार्ग से यानी मूत्र मार्ग यानी कि urethra से यह बाहर निकलता है। ठीक है, kidney के जो आंतरिक भाग को अगर देखा जाए तो इस kidney के किसी एक पार्ट को अगर हम बाहर निकालते हैं तो उसका फिगर ये है। तो ये जो है इसके बाहरी भाग को, ये जो डॉटेड लाइन से ये किया गया है, रेखांकित की गई है, इसको हम लोग कॉर्टेक्स बोलते हैं। अब बीच वाले भाग को मेडुला बोला जाता है। ये भी ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी पूछ देता है कि ऊपरी भाग को, kidney के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं, या कि उसके भीतरी या अंदरूनी भाग को क्या कहते हैं। ये जो उसका प्रवेश द्वार है, इस प्रवेश द्वार को रेनल हाइलम बोलते हैं, और इसी रेनल हाइलम में क्या होता है कि यहीं पे अमोनिया सबसे ज़्यादा होता है। अमोनिया यहाँ पे एन एच थ्री जो अमोनिया जो है यहीं पे सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। चलिए, तो Main excretory System ऑर्गन जो है kidney है। अब उस kidney के बारे में हम थोड़ा जानते हैं। इसकी संख्या की बात करें तो दो होती है, संख्या में दो होती है। अगर ये संख्या में एक भी होती, इनफैक्ट अगर संख्या में एक भी होती तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, उतना ही सिस्टम ये भी काम करता जितना कि दो काम करता है। अगर किसी की एक kidney खराब हो जाए तो एक kidney से भी उतना ही काम कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसकी वजन की बात की जाए तो प्रत्येक kidney की वजन 140 ग्राम होती है। प्रत्येक kidney की वजन 140 ग्राम होती है। अगर इसकी लंबाई की बात की जाए तो लंबाई 4 से 5 इंच होती है, जबकि चौड़ाई 2.5 इंच की होती है। अगर मोटाई की बात की जाए, इस कॉर्टेक्स और मेडुला के बीच की जो मोटाई है, इस मोटाई की बात अगर की जाए तो आधा इंच इसकी मोटाई होती है। अगर इसका शेप देखें, आकार, तो सेम के बीज के आकार का ये होता है, सेम के बीज के आकार का होता है। वही बात, उसके ऊपरी भाग को कॉर्टेक्स और अंदरूनी भाग को मेडुला कहते हैं।
यह जो है पेशाब का निर्माण करता है, पेशाब का निर्माण करता है। साथ ही यह जहर को न्यूट्रलाइज करता है, यानी कि निष्क्रिय कर देता है, पॉइजन को यह निष्क्रिय करता है। अब देखते हैं कि पॉइजन को कैसे ये निष्क्रिय करेगा। अगर मान लें कोई व्यक्ति जहर खा के मरा है, तो क्या उसके kidney को अगर हम लोग पोस्टमार्टम करें, चेक करें, तो क्या उससे पता चलेगा? नहीं। Kidney तो उस जहर को निष्क्रिय कर देता है, उसके अंदर ये गुण होता है, लेकिन तो फिर इंसान मर कैसे जाता है? तो kidney से पहले तो लीवर है, लीवर खराब हो जाएगा तो इंसान मर जाएगा। दारू शराब लोग पीता है, ड्रिंकिंग करने वाले लोग, उन लोगों का मोस्टली लोग बोलता है कि kidney खराब हो गया है। Kidney खराब होता है लेकिन दूसरे रीजन से, क्योंकि ये लगभग उस अल्कोहल का 50% को तो ये न्यूट्रलाइज कर देता है, बाकी बचा 50% तब अधिक वाइन लेने वाले लोगों का खराब होगा, क्योंकि वह 50% ही काम हो रहा है। चलिए, ये एक चारों तरफ से एक झिल्ली से घिरा हुआ रहता है, उसी झिल्ली को पोरिटोरियम झिल्ली कहते हैं। ये नाम याद रखने वाली बात है, पोरिटोरियम झिल्ली से kidney चारों तरफ से घिरा हुआ रहता है। एक सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये जो है ब्लड को छानता है, यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ये ब्लड को छानने का काम करता है, यानी फिल्टरेशन का काम करता है, प्योरिफिकेशन की काम नहीं करता है। प्योरिफिकेशन का मतलब हो गया उसको शुद्ध करना, तो ये प्योरिफिकेशन का काम नहीं करता है, ये क्या करता है, फिल्टरेशन का काम करता है, यानी छानने की काम करता है। जबकि शुद्ध करने की यानी प्योरिफिकेशन की बात की जाए तो वो लंग्स करता है, लंग्स इसको प्योरीफाई करता है। अगर इसकी कैपेसिटी देखें तो 180 लीटर प्रतिदिन ब्लड छानने का ये इसका जो है कैपेसिटी होता है, 180 लीटर पर डे। चलिए, इसकी रचनात्मक इकाई होती है kidney, जिस छोटी सी छोटी चीज़ से मिलकर बनी होती है उसी चीज़ को हम लोग नेफ्रॉन कहते हैं। और ये नेफ्रॉन कितना होता है, 8 से 10 लाख नेफ्रॉन से बना होता है ये Kidney की।
करें kidney.
तो kidney जो है पेशाब का उत्सर्जन करता है। तो आइए हम urine के बारे में ज़रा कुछ समझते हैं कि एक urine एक स्वस्थ इंसान प्रतिदिन 1.45 लीटर पेशाब उत्सर्जित करता है, 1.45 लीटर रोज। अगर उसमें अगर हम वाटर की परसेंटेज देखें तो 95% वाटर होती है, जबकि यूरिया की अगर बात की जाए तो यूरिया 2% यूरिया होती है उसमें। और यही यूरिया जो है, यूरिया के फॉर्म में ही Amonia का बाहर निकलना होता है। अगर इसके pH वैल्यू की बात करें तो pH वैल्यू 4.8 होता है, जो कि हम लोग जानते हैं कि अगर 7 से कम है तो ये प्रकृति इसका क्या होगा, अम्लीय होगा, ठीक है, यानी एक एसिडिक होता है।
अगर इसके पीले रंग की बात की जाए कि पेशाब का रंग पीला क्यों होता है, तो ये Urochrome के टूटने के चलते, Urochrome के टूटने के चलते क्या होता है, पेशाब का रंग पीला होता है। अगर इसमें दुर्गंध की बात की जाए तो ये दुर् ये अमोनिया से के चलते ही दुर्गंध आता है। तो देखिए, जैसे कोई पेशाब कोई करता है कहीं पे, तो अगर पेशाब ताज़ा हो किया हुआ हो तो उस समय दुर्गंध नहीं होता है, लेकिन वहीं दो घंटे के बाद वहाँ महकने लगता है। क्यों महकता है? इसी अमोनिया के चलते, क्योंकि ये अमोनिया जो है यूरिया के रूप में बदला हुआ था, तब इसको पेशाब के रास्ते से इसको बाहर निकाला गया, लेकिन पुनः ये दो घंटे के अंदर क्या हो जाता है, अमोनिया में बदल जाता है, जिसके चलते ये दुर्गंध आ जाती है। ठीक है, अब इसी kidney की कुछ बीमारी है उसके बारे में अगर देख लेते हैं तो kidney में मोस्टली स्टोन हो जाता है। तो क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव में आता है कि kidney में हुए स्टोन किस चीज़ का बना हुआ होता है, तो कैल्शियम ऑक्सीलेट का बना होता है। किस चीज़ का बना होता है? कैल्शियम ऑक्सीलेट का, ध्यान रखिएगा हमेशा। इसी अमोनिया के अगर बॉडी में अमोनिया बढ़ जाए तो इस अमोनिया के बढ़ने से यूरेनिया नामक बीमारी हो जाती है, यूरेनिया नामक बीमारी। इस यूरिक एसिड बढ़ जाने से, जो कि सब kidney से संबंधित है, यूरिक एसिड बढ़ जाने से गठिया रोग या जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। और जब किसी का kidney खराब होता है तो खराब kidney का ट्रांसप्लांट जो होता है, बदला जाता है, उसको विद इन 48 आवर्स के अंदर कर दिया जाता है। किसी दूसरे से kidney लेकर अगर डाला जाए तो वो 48 घंटे के अंदर ये काम हो जाना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से हमने पूरे kidney के रूप में देखा, अमोनिया के रूप में भी समझा, जो कि काफ़ी खतरनाक पदार्थ है हमारे शरीर में। इसको बॉडी से निकालने के लिए कैसे कैसे वो यूरिया के रूप में बदला, फिर यूरिया से ये पेशाब के रूप में बाहर निकला है। ठीक है, ये नेफ्रॉन का बना होता है, आठ से दस लाख नेफ्रॉन से मिलकर kidney बना होता है। ऑब्जेक्टिव में ये बहुत पूछता है, इसको ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो ठीक है, thank you दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए, और ये देखिए, शेयर कीजिए दोस्तों को, वॉच कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.